हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है अपने इस पॉजिटिव परिवार में। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। aaj ke video mai hum discuss karenge कि re-registration kya hota hai, कौन-कौन से सेशन के student re-registration के लिए apply कर सकते हैं, फीस कितनी होती है, ये सारी डिटेल को जानने के लिए वीडियो लास्ट तक देखिए। तो चलो शुरू करते हैं aaj की वीडियो। Re-registration kya hota hai? जैसे हम किसी कोर्स में एडमिशन लेते वक्त फीस पे करते हैं, कोर्स डिटेल डालते हैं, उसे हम रजिस्ट्रेशन कहते हैं। ये हो गया फर्स्ट ईयर कोर्स के लिए। वैसे ही re-registration मतलब नेक्स्ट ईयर में एडमिशन करना, इसे हम re-registration कहते हैं। अगर आपने फर्स्ट ईयर के बाद re-registration किया तो आपके एडमिशन सेकंड ईयर में होंगे। अगर आप सेकंड ईयर में हो, अगर आपने सेकंड ईयर के बाद re-registration किया तो आप थर्ड ईयर में चले जाओगे। Re-registration की eligibility क्या होती है? अगर आपने फर्स्ट ईयर की एग्ज़ाम नहीं दी या आप कुछ सब्जेक्ट में फेल हो, फिर भी आपकी नेक्स्ट ईयर में एडमिशन कंफर्म हो जाएंगी अगर आपने re-registration का फॉर्म फिल किया है तो। Re-registration के लिए कब apply करें? IGNOU में दो सेशन में एडमिशन होती है, एक जनवरी और एक जून। फ्रेंड्स, अगर आपकी एडमिशन जनवरी, फरवरी, मार्च या अप्रैल इनमें से हुई है तो आपको re-registration सितंबर टू अक्टूबर तक करना पड़ेगा। और अगर आपकी एडमिशन जून, जुलाई, अगस्त या सितंबर इन सेशन में हुई है तो आपको re-registration मार्च टू अप्रैल इन महीनों में करना पड़ेगा। अगर कुछ रीज़न की वजह से आप re-registration नहीं कर पाए तो आप नेक्स्ट सेशन में apply कर सकते हो। अगर आपने सपोज 2021 सितंबर में re-registration किया है तो आपकी एग्ज़ाम नेक्स्ट ईयर दिसंबर 2022 में होंगी। अगर इन केस आपने मार्च 2022 में re-registration किया है तो आपकी एग्ज़ाम जून 2023 में होंगी। Re-registration kaise kare? Re-registration के लिए आपको ऑनलाइन apply करना पड़ेगा। Re-registration करते वक्त आपको अपना कोर्स डिटेल फिल करनी पड़ेगी, उसके बाद फीस पे करना है। जैसे आपने एडमिशन लेते वक्त जैसे प्रोसेस फॉलो की थी वैसे ही अभी भी करनी है। Re-registration फॉर्म की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहाँ से फॉर्म फिल कर सकते हो। IGNOU से रिलेटेड आपको कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। फ्रेंड, aaj ke video में इतना ही। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइए। And thanks for watching.